आप सभी योग पथिकों को, योग जिज्ञासुओं को मेरा नमस्कार। तो चलिए आप सब मेरे साथ अपनी नोटबुक लेकर जरूर बैठ जाएं और आज हम जो UGC NTA के द्वारा NET JRF परीक्षा आयोजित की गई थी दिसंबर 2018 में, उस प्रश्न पत्र को हल करेंगे। वो कैसे क्वेश्चंस थे और कैसे हम क्वेश्चंस को हल करें वो इस वीडियो में हम जानेंगे। तो आप सबसे निवेदन है कि मेरे साथ अपनी नोटबुक, पेन, पेंसिल लेके ज़रूर बैठिए। आपका बुक्स का जो मटेरियल है वो भी साथ लेकर बैठिए, आपके नोट्स जो एक्स्ट्रा हैं वो भी आप साथ लेकर बैठिए, ताकि हम अच्छे से समग्र रूप से इस प्रश्न पत्र को हल कर सकें। और आप कमेंट बॉक्स में कमेंट भी लिखकर बताएं, क्योंकि मैं क्वेश्चंस भी पूछूंगा ताकि आपकी अच्छे से तैयारी हो जाए। और जो अभी जून 18 जून को जो एग्जाम होने वाला है उसमें आपका नेट भी हो जाए और जेआरएफ भी हो जाए, ऐसी मंगल और शुभ कामना के साथ आज का ये प्रश्न पत्र हम शुरू करते हैं। तो चलिए अभी पहला प्रश्न देखते हैं हम क्या है। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, ध्यानम निर्विषम मनः का संबंध किससे है? तो देखिए ध्यान का सूत्र है, इसका सीधा सा संबंध सांख्य दर्शन से है। ठीक है, सांख्य दर्शन का ये सूत्र है, योग सूत्र का नहीं है, क्योंकि योग सूत्र में अलग डेफिनेशन दी गई है ध्यान की, तत्र प्रत्येकतांता ध्यानम, है ना। न्याय सूत्र में भी नहीं है, ब्रह्म सूत्र में भी नहीं है, ये सांख्य सूत्र में है। तो आप मुझे ये बताइए कि ये सांख्य सूत्र का कौन सा सूत्र है, ये आपके लिए प्रश्न है। यानी इसमें बताया गया है कि ध्यानम ही ध्यानम निर्विषम मनः का मतलब है कि मन का निर्विषय होना, यानी मन में किसी प्रकार के कोई विचार न होना, मन का शून्य होना ही ध्यान है, ऐसा सांख्य सूत्र में महर्षि कपिल कहते हैं। तो ये योगसार पुस्तक में भी दे रखा है ध्यान का जो चैप्टर है उसमें। तो आप मुझे बताइए कि कौन से चैप्टर का कौन सा ये श्लोक है <clears throat> या सूत्र है। अगला प्रश्न, सूर्या चंद्र मैसोर योगो जीवात्मा परमात्मनो का वर्णन निम्नलिखित में से किसमें है? तो देखिए ये जो सीध सूत्र है इसका सीधा सा संबंध योग शिखोपनिषद से है, है ना। मैत्रायण उपनिषद से नहीं है, कठोपनिषद से नहीं है, कैवल्योपनिषद से नहीं है, इसका सीधा संबंध योग शिखोपनिषद से है। ये इस डेफिनेशन को भी हम हमने योगसार पुस्तक में इंक्लूड किया, आप देख सकते हैं। तो आप देखना कौन से चैप्टर का और ये कौन सा सूत्र या श्लोक है, ठीक है, योग शिखोपनिषद के अंदर।
ईशोपनिषद के अनुसार साधक कब शोक व मोह से रहित हो जाता है? यानी शोक व मोह से रहित कब हो जाता है? ईशोपनिषद के अनुसार या ईशावास्योपनिषद के अनुसार एक ही बात है। ईशोपनिषद भी कह देते हैं या ईशावास्योपनिषद भी कह देते हैं। शोक से और मोह से रहित हो जाता है। सब प्राणियों के प्रति दया भाव रखने से, सभी मनुष्यों से प्रेम करने पर, सभी मनुष्यों के प्रति करुणा की भावना से, सभी, सब प्राणियों के प्रति आत्म भाव भावना से। तो देखिए इसका एग्जैक्ट जो उत्तर है, परफेक्ट जो उत्तर है, वैसे हालांकि सभी ठीक हैं थोड़े बहुत, लेकिन परफेक्ट जो उत्तर है, ऑथेंटिक जो उत्तर है, प्रमाणित जो उत्तर है, वो ऑप्शन डी है। यानी सब प्राणियों के प्रति आत्म भाव रखना चाहिए, ठीक है। दया भाव नहीं, प्रेम भाव नहीं, करुणा भाव नहीं, आत्म भाव है ना, आत्मा का भाव रखना चाहिए, यानी अपना ही स्वरूप दूसरे प्राणियों में देखना चाहिए। कहते हैं ना ब्रह्म भाव, सभी में ब्रह्म देखना, सभी में ओम देखना, तुझ में ओम, मुझ में ओम, सब में ओम समाया है, सबसे कर लो प्रेम जगत में कोई नहीं पराया है, ठीक है ना। तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं, हमें तो सब में रब दिखता है। तो आत्म भाव का मतलब सभी में ही वो आत्म तत्व देखना, सभी में वो ब्रह्म तत्व देखना, ठीक है। तो ये रहेगा। इसमें सूत्र भी दिया गया, तो आप बताना मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के कि ईशावास्य उपनिषद का ये कौन सा श्लोक है। किस उपनिषद में कहा गया है कि वेदांती ज्ञान तथा शुद्ध अंतःकरण वाले पुरुष अंत में मुक्त हो जाते हैं? कौन सा उपनिषद है जिसमें यह बताया गया है वेदांती ज्ञान तथा शुद्ध अंतःकरण वाले पुरुष अंत में मुक्त हो जाते हैं, यानी जिनको वेदों का ज्ञान है तथा जिनका अंतःकरण शुद्ध है वो मुक्त हो जाते हैं, उन्हें मुक्ति मिल जाती है, उन्हें मोक्ष मिल जाता है। क्वेश्चन को समझना बहुत जरूरी है, दो बार पढ़िए, तीन बार पढ़िए, लेकिन क्वेश्चन पहले समझना है। तो देखिए ये जो वर्णन है ये मुंडक उपनिषद में मिलता है। दो उपनिषद है एक जैसे, ये एक मांडुक्य उपनिषद है, एक मुंडक उपनिषद है। तो इन दोनों में आपको डिफरेंस अच्छे से कर लेना है। कई बार बच्चे कंफ्यूज होते हैं, डाउट में रहते हैं, सर मुंडक था या मांडुक्य था, दोनों एक जैसे लगते हैं, मुंडक मांडुक्य। तो अच्छे से क्लियर कर लीजिए कि कौन से में कितने सूत्र हैं, ठीक है। और यहाँ पर सामने लिखा भी गया है यम यम लोकम मनसा सम भी बात है ना। <clears throat> तो इसमें मुंडक उपनिषद है, तो आपको पता ना मुंडक उपनिषद में कितने श्लोक हैं, ठीक है। इसमें श्लोक में स्पष्ट लिखा गया है कि है ना, विशुद्ध विशुद्ध जो अंतकरण वाले हैं वो मुक्त हो जाते हैं। अगला है पतंजलि, महर्षि पतंजलि के अनुसार ध्यान है या सतद्वृत्त का संबंध है। कौन सा सूत्र आपको खुद बताना है, इसका मतलब कौन से अध्याय का कौन सा सूत्र आपको बताना है मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के। और इसका उत्तर है क्लेश वृत्ति नाश से है, ठीक है। ध्यान है या स दिवृत्त का संबंध किससे, यानी प्रमाणवर्ती के नाश से नहीं हो सकता, निद्रा नाश से नहीं हो सकता, विकल्पवर्ती नाश से नहीं हो, क्लेशवर्ती नाश से है इसका, ठीक है। अगला क्वेश्चन, सर जॉन मार्शल के अनुसार मोहनजोदड़ो में प्राप्त नर देवता की मूर्ति है, यानी नर देवता की एक मूर्ति मिली है, है ना, वो किस किस मुख की है? तो देखिए थोड़ा सा क्वेश्चन हिस्टोरिक हिस्टोरिकल है, इतिहास से लिया गया है। आ, बताते हैं कि बारह मूर्तियां वहां पर मिली थी, पांच घड़ी वाले टिक्के एचआर क्षेत्र में मिली हैं, और उन्हें एक मार्शल जो थे ये सर जॉन मार्शल, इनको एक मोहर प्राप्त हुई है जिसमें सींग वाले त्रिमुखी पुरुष को एक सिंहासन पर योग मुद्रा में बैठे दिखाया गया है। कितने मुख? त्रिमुख, ठीक है। एक मोहर प्राप्त हुई है मोहनजोदड़ो में, सींग वाले त्रिमुखी पुरुष को एक सिंहासन पर योग मुद्रा में बैठा हुआ दिखाया गया है। तो इसका मतलब क्या है? त्रिमुखी। योग सूत्र अनुसार क्लेश व क्रम निवृत्ति का उपाय क्या है? तो ये सूत्र है सीधा, आप बताना कौन से अध्याय का सूत्र है जिसमें क्लेश और क्रम निवृत्ति की बात की है। तो देखिए क्लेश और धर्मेत समाधि की यहाँ पर बात की है, ठीक है ना। तो धर्मेत समाधि का वर्णन कौन से चैप्टर में या कौन से पाद में मिलता है ये आपको बताना है, और कौन सा श्लोक है। तो मैं आपको बता देता हूँ, ये कैवल्य पाद में मिलता है। आपको बस ये बताना है कौन सा श्लोक है कैवल्य पाद का। उसमें सीधा सूत्र आता है धर्मेत समाधि का कि क्लेश क्लेश मूल कर्माशो दृष्टा दृष्ट जन वेदनीय, ठीक है। अच्छा, एक यहाँ पर साधन पाद में भी सूत्र मिलता है, है ना, और एक धर्मेद के ऊपर सूत्र किसे मिलता है? फोर्थ चैप्टर में। अगला है महर्षि पतंजलि के अनुसार अंतराय तथा विक्षेप सहबू को दूर करने का उपाय क्या है? अभ्यास, वैराग्य, प्राणायाम, भावना, चतुष्टय, एकात, एक तत्वाभ्यास। तो देखिए दुख दौर्मनस्य से अंग में जयते श्वास प्रश्वास विक्षेप सहबू, ये सूत्र दिया गया है। तो एक तत्व के अभ्यास की यहाँ पर बात की गई है, न ही वैराग्य की बात की है, न अभ्यास की, न प्राणायाम की, न ही भावना चतुष्टय की। तो यानी एक तत्व का अगर अभ्यास करते हैं तो आप विक्षेप, सहबू और अंतराय से मुक्त हो सकते हैं। जल व पंख से योगी के शरीर का संयोग किस कारण नहीं होता है? मैंने बताया था ना कि इनमें संयम करने से या उनको जीतने से, तो यहाँ पर सीधा सा लिखा है, अगर उदान वायु को आप जीत लेते हैं तो आप कीचड़ से, पंख से या जल से आपका जो शरीर है वो <clears throat> यानी जल व पंख से योगी के शरीर का संयोग किस कारण नहीं होता है, तो वो तब नहीं होता है जब आप उदान वायु <clears throat> पर विजय प्राप्त कर लेते हो। तो उदान वायु का संबंध कहाँ से है? गले से लेकर यहाँ तक है। तो किस पर संयम करने से क्या प्राप्त होता है, ये अच्छे से आप देख लीजिए योग सूत्र में सारे। <clears throat> महर्षि घेरण्ड के अनुसार या घेरण्ड संहिता के अनुसार कपाल रंध्र धोती किस धोती का प्रकार है? कपाल रंध्र धोती, दंत धोती, हृदय धोती, अंतर धोती, मूल शोधन। तो देखिए दंत धोती का ये प्रकार है। दंत धोती में हमने बात की थी चार प्रकार है या पांच प्रकार हैं, है ना। तो सामान्य कितने प्रकार हैं? कानों को दो शामिल किया है ना, जीवारंध्र है, दंत है, दो दो चार और एक कपाल रंध्र पांच, ठीक है। ऐसे थपथपाना ये होता है पांचवा, <clears throat> इसे कपाल रंध्र धोती कहते हैं। <clears throat> तो देखिए सूत्र भी दे रखा है ना, दंत मूल, जीवा मूल, कर्ण युग्मयो, कर्ण युग्म यानी दो जोड़े हैं, ठीक है। तो दो ही काउंट होंगे, एक दांत एक जीवा, कर्ण युगम यानी दो और दो चार, और एक कपाल रंध्र, पंचते, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ भी है पंचते कि पांच प्रकार की धोती है। <clears throat> सिद्ध सिद्धांत पद्धति के अनुसार सर्वेंद्रिय जय तथा आहार निद्रा जय किसके द्वारा होता है? <clears throat> ये सिद्ध सिद्धांत पद्धति का है। तो देखिए यम का अगर आप पालन करते हैं, <clears throat> इसमें बी ऑप्शन रहेगा, तो आप सभी इंद्रियों को जीत लेते हैं, आहार और निद्रा आहार और निद्रा को भी आप जीत लेते हैं, ठीक है, ये यम द्वारा होता है। शिव संहिता में चित्रा नाड़ी सहित मुख्य नाड़ियों की संख्या कितनी बताई गई? देखिए क्वेश्चन की थोड़ी साइंस अलग पूछी गई है। शिव संहिता में चौदह नाड़ियों का जिक्र मिलता है। चौदह के अतिरिक्त एक जो नाड़ी मिलती है वो पंद्रहवीं नाड़ी है, चित्रा नाड़ी, ठीक है। तो शिव संहिता में चित्रा नाड़ी सहित मुख्य नाड़ियों की संख्या कितनी बताई गई? तो शिव सहित चित्रा नाड़ी सहित टोटल पंद्रह नाड़ियाँ हैं। तो इसमें क्वेश्चन जो आएगा वो ऑप्शन जो आएगा वो बी रहेगा। अगर पूछ लेता चित्रा नाड़ी के अतिरिक्त कितनी नाड़ियां हैं तो चौदह आता, ठीक है। इसके अतिरिक्त दस नाड़ियां भी मुख्य बताई हैं, लेकिन टोटल चौदह प्रमुख नाड़ियां बताई हैं। उन उनके अलावा एक नाड़ी और बताइए, चित्रा नाड़ी। सट्ट संपत्ति का संबंध है तो रामायण से नहीं है, योग सूत्र में, जैन दर्शन में भी नहीं है, योग सूत्र में भी नहीं है, वेदांत दर्शन में है। ये याद रखना, क्योंकि सट संपत्ति किससे? ज्ञान योग से। ज्ञान योग का संबंध किससे है? वेदांत से। वेदांत क्या है? उत्तर मीमांसा या ब्रह्मसूत्र भी कहते हैं। याद रखना, वेदांत को क्या कहते हैं? ब्रह्मसूत्र या उत्तर मीमांसा भी कहते हैं। तो वहां पर यह सूत्र मिलता है ना, क्षमादयास्तु, ये पूरा सूत्र है। कुंडलिनी, चक्कर, नाड़ी आदि किस योग के साथ संबंधित हैं? जिसमें कुंडलिनी भी हो, चक्कर भी हो, नाड़ी हो, तो ये कर्म योग से तो संबंधित हो नहीं सकते, नहीं ज्ञान योग से, नहीं राजयोग से, ये हठ योग से संबंधित है, क्योंकि हठ योग में सबका जिक्र मिलता है। किस योगी ने वैदिक धर्म के पुनरुत्थान हेतु कार्य किया है? <clears throat> तो वैदिक धर्म के लिए स्वामी दयानंद जी ने ज़्यादा बड़ा काम किया है, तो इसमें उत्तर स्वामी दयानंद जी होना चाहिए, महर्षि दयानंद जी हैं। अगला है हठ योग प्रदीपिका निष्पत्ति अवस्था में, क्योंकि स्वामी दयानंद जी ने आर्य समाज की भी स्थापना की है, हमने अलग से वीडियो भी बना रखा है, है ना। हठ योग प्रदीपिका निष्पत्ति अवस्था में वायु किस ग्रंथि का भेदन करता है? तो देखिए चारों में बार बार यही क्वेश्चन आ रहा है, सभी पेपर में क्वेश्चन आ रहा है कि आरंभावस्था, घटावस्था, परिचय अवस्था, निष्पत्ति अवस्था, उसमें इन अलग अलग में कौन सी ग्रंथियों का भेदन होता है या इनका सीक्वेंस पूछ लिया जाता है। तो देखिए निष्पत्ति अवस्था में रुद्र ग्रंथि का भेदन होता है, ठीक है। तो देखिए अनाहत में ब्रह्म ग्रंथि, विशुद्धि में विष्णु ग्रंथि तथा आज्ञा में रुद्र ग्रंथि। यहाँ पर ब्रह्म ग्रंथि अनाहत चक्र में, विश विशुद्धि में विष्णु ग्रंथि, वैसे वह मिला लीजिए, वैसे विष्णु वैसे विशुद्ध, और आज्ञा में रुद्र ग्रंथि, ठीक है। हठ रत्नावली के अनुसार वस्त्र धोती की लंबाई है, तो देखिए वस्त्र जो धोती है उसकी लंबाई जो है वो 20 हाथ दी गई है, ठीक है, 20 हाथ।
तो पंद्रह हाथ नहीं है, सोलह हाथ नहीं है, बाईस हाथ नहीं है, बीस हाथ दी गई है, ठीक है। हठप्रदिपिका अनुसार नाद अनुसंधान के अंतिम चरण में प्रकट होने वाले नाद निम्नलिखित में से कौन से हैं? तो देखिए अंतिम चरण कौन सा है नादानुसंधान का? आरंभावस्था, घटावस्था, परिचय अवस्था और निष्पत्ति अवस्था। तो नाद कौन से प्रकट होते हैं उसमें, निष्पत्ति अवस्था में? तो देखिए उसमें अंतिम चरण में वीणा, भ्रमर गुंजन आदि की आदि जो नाद हैं वो उत्पन्न होते हैं, तो इसमें ऑप्शन आएगा सी। स्वामी स्वात्माराम के अनुसार हठ क्रियाओं में कौन सी क्रिया श्रेष्ठ है? हठ क्रियाओं में, है ना, बताया ना कि यमों में ये श्रेष्ठ हैं, बंदों में ये उड़ियान बंद श्रेष्ठ है, है ना। ऐसे ही हठ योग की क्रिया में कौन सी क्रिया श्रेष्ठ है? तो इसमें नोली क्रिया को श्रेष्ठ बताया है। मानव शरीर में स्पाइनल तंत्रिकाओं की कुल संख्या कितनी होती है? स्पाइनल कितनी? इकतीस जोड़ी, मैंने कई बार पढ़ाया है। और क्रेनिकल नर्व्स कितनी होती हैं? बारह जोड़ी, ठीक है। कितनी जोड़ी? बारह जोड़ी। और ये कितनी होती हैं? इकतीस जोड़ी। ये वर्टिब्रा नहीं है, ये स्पाइनल नर्व्स हैं जो ऐसे फैली हुई है ना रीढ़ की हड्डी के दोनों तरफ। निम्नलिखित ग्रंथियों में से कौन सी ग्रंथि बहिस्रावी और अंतःस्रावी ग्रंथि दोनों प्रकार दोनों के रूप में कार्य करती है? अग्नाशय है, पेनक्रियाज है, कॉमन है क्वेश्चन। पेनक्रियाज ऐसी ग्लैंड है जो हार्मोन भी रिलीज करती है, एंजाइम भी रिलीज, रिलीज करती है। तो जो एंजाइम्स हैं वो कौन से रिलीज करती है आपको खुद बताना है। हार्मोन्स कौन से रिलीज करती है, है ना। इसमें जो लैंगरहैंस की दीपिकाएं हैं, अल्फा सेल्स है, बीटा सेल्स है, है ना, डेल्टा सेल्स है। तो कौन सा हार्मोन इंसुलिन रिलीज करता है, है ना, इंसुलिन जो हार्मोन है कौन सी सेल रिलीज करती है वो आपको बताना है। मानव रक्त में प्लाज्मा, तो देखिए प्लाज्मा जो है पचपन परसेंट के आसपास होता है, ठीक है। और जो आरबीसी होती है लगभग वो आरबीसी डब्ल्यूबीसी जितनी भी ये होती हैं 55 के आसपास होती है। जो ऐसे होता है, ऐसे नोड बोलते हैं ना, साइनोएट्रियल नोड, ऐसे नोड कहाँ स्थित होता है? तो ये होता है राइट एट्रियम में, बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने एक बार पहले बताया, राइट राइट एट्रियम में, दाएँ आलिंद में होता है। जो हृदय होता है ना उसमें चार चैम्बर होते हैं, तो जिसमें सबसे पहले खराब खून आता है वो क्या होता है? राइट एट्रियम होता है, तो उसी में ये ऐसे नोड होता है।
जिसे साइनस नोड के नाम से भी जाना जाता है या साइनोट्रियल नोड भी कहते हैं, है ना। ये इसको हृदय का पेस मेकर भी कहा जाता है, मतलब ये विद्युत आवेग जो होता है ना वो उत्पन्न करता है, यानी करंट उत्पन्न करता है, ये कह सकते हैं। डेंड्राइट तंत्रिका आवेगों को ले जाते हैं, तो जो डेंड्राइट होते हैं वे सेल बॉडी की ओर लेके जाते हैं, ठीक है, एक्सोन की ओर नहीं ले जाते, एक्सोन की ओर नहीं लेके जाते, सेल बॉडी की ओर लेके जाते हैं। थाइमस ग्रंथि से स्रावित हार्मोन किन कोशिकाओं के प्रफलन एवं परिपक्वता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं? तो देखिए टी सेल्स होते हैं ना, थाइमस ग्रंथि में स्रावित हार्मोन जो होते हैं वो टी सेल्स, टी सेल होते हैं जो अपनी बहुत ही बड़ी भूमिका निभाते हैं। घेरण्ड संहिता के अनुसार वलित व पलित नाश किसके लाभ हैं? तो देखिए ये आपको खुद बताना है, वलित पलित रोग हैं, महामुद्रा भी नहीं है, मांडू की भी नहीं है, मांडू की हो सकती है, ये आपको खुद देखना है। वलित पलित दो जगह जिक्र आता है, ठीक है, क्योंकि एनटीए ने भी ये या तो इसका ऑप्शन नहीं है इसलिए यहाँ पर स्टार लगाया गया है। हठप्रदिपिका के अनुसार गुलम, गुल्म रोग में कौन सा आसन लाभकारी? गुल्म रोग होता है पेट से संबंधित रोग है, तो पेट से संबंधित रोगों में मयूरासन लाभकारी बताया ना, गुल्म रोग ठीक होते हैं। वो कहते हैं ना वायु गोला बनना पेट में, गैस्ट्रिक टाइप की प्रॉब्लम होना, उसे गुल्म रोग कहते हैं, तो मयूरासन उसमें बहुत अच्छा लाभकारी है। आयुर्वेद के अनुसार पित्त दोष के संतुलन में से कितने नाना, नानात्मज विकार होते हैं? तो वात से 80, पित्त से 40, कफ से 20, ठीक है। एपिडेमियोलॉजी के त्रिकोण में क्या सम्मिलित नहीं है? ये शायद क्वेश्चन जो है साइकोलॉजिकल है, इसमें सी ऑप्शन आएगा, रिस्क कारक, यानी एक महामारी विज्ञान है एपिडेमियोलॉजी, क्या है? महामारी विज्ञान है। तो इसके अध्ययन के जो प्रमुख क्षेत्र उनमें रोग का कारण, संचरण क्यों हुआ, प्रकोप की जांच, रोग की निगरानी, पर्यावरणीय महामारी विज्ञान और जो डायग्नोसिस है उसके जो प्रशिक्षण है उनके रिस्क कारक के प्रभाव की तुलना इसमें शामिल होती है, ठीक है। शरीर में डिस्ट्रेस किससे उत्पन्न नहीं, किससे उत्पन्न नहीं हो सकता है? डिस्ट्रेस एक होता है, स्ट्रेस दो प्रकार का होता है, एक, एक डिस्ट्रेस, डिस्ट्रेस एक यूस्ट्रेस, है ना। एक सकारात्मक तनाव होता है, एक हेंसेले ने दो प्रकार का बताया ना, डिस्ट्रेस यूस्ट्रेस।
तो जो डिस्ट्रेस है वो सुखद विचारों में नहीं हो सकता ना। एक होता है सकारात्मक, यूस्ट्रेस सकारात्मक है, डिस्ट्रेस नकारात्मक है। तो सुखद विचारों में नहीं हो सकता है, उच्च रक्तचाप में हो सकता है, दर्द में हो सकता है, ट्यूमर में हो सकता है, सुखद विचारों में नहीं हो सकता। क्योंकि जब सुखद विचार होंगे तो मस्तिष्क में अच्छे विचार, मतलब अच्छा रहेगा दिल दिमाग, है ना, तो दिमाग का तनाव कम होगा, तो सुख की अनुभूति होगी। लेकिन यहाँ पर दुख की बात की है, तो डिस्ट्रेस जो है सुखद विचारों से नहीं होता है। कपाल अस्थियाँ उदाहरण है, जो खोपड़ी की अस्थियाँ हैं किसका उदाहरण है? तो ये फ्लैट हैं, चपटी अस्थियाँ हैं, बी ऑप्शन इसमें आएगा ना। गाउटी अर्थराइटिस का कारण क्या है? तो देखिए गाउटी अर्थराइटिस जो होता है, जोड़ों का बहुत ही भयंकर दर्द होता है, है ना, और इसमें यूरिक एसिड का बढ़ना होता है, यूरिक एसिड बढ़ जाता है, ठीक है। अंतःस्रावी ग्रंथियों ग्रंथियों से होने वाले स्रावों को कहा जाता है। जो अंतःस्रावी यानी एंडोक्राइन जो ग्लैंड्स हैं उनसे जो सीक्रेट हो रहा है हार्मोन, उन्हें क्या कहा जाता है? एंजाइम्स, पेप्टाइड, ये हार्मोन है, सीधा सा है, है ना। कुछ क्वेश्चन तो बड़े आसान है। एंटीजन का ऐसा रासायनिक पदार्थ है जिसके कारण उत्पा-, उत्पादन होता है, तो एंटीजन यानी एंटीबॉडी का उत्पादन होता है, है ना, एंटीजन की वजह से एंटीबॉडी का उत्पादन होता है, तो इसमें क्या आएगा? बी ऑप्शन आएगा। सभी सिनोवियल संधियां हैं, साइनोवियल होती है ना, वो कौन सी संधियां होती है, कौन से ज्वाइंट्स होते हैं, तो साइनोवियल क्या है? सचलन होती है ना, सचल होती है, सचल चलती है ना वो साइनोवियल, ऐसे इसमें एक द्रव होता है साइनोवियल, जिसकी वजह से मूवमेंट कर पाती है, है ना, फिसलते हैं ना ज्वाइंट्स, वो इसमें आते हैं। ध्यान तनाव को किस प्रकार, किस प्रक्रिया द्वारा घटाता है? ऑक्सीजन का उपभोग करके, हृदय की गति बढ़ाकर, मस्तिष्क से अल्फा तरंगों को प्रफुरण घटाकर, प्रफुरण घटाकर, अनुकंपी तंत्रिकी क्रियाओं को घटाकर। तो देखिए इसमें अनुकंपी जो तंत्रिकी क्रिया है ना, एक होता है परानुकंपी, एक होता है अनुकंपी। यानी अनुकंपी क्या होता है? सिंपैथेटिक। सिंपैथेटिक में क्या होता है? ब्रेन थोड़ा एक्टिव होता है, तो उस क्रिया को कम कर देंगे तो क्या हो जाएगा? थोड़ा रिलैक्स हो जाएगा, है ना। तो अनुकंपी जो क्रिया है यानी सिंपैथेटिक जो क्रिया है, सिंपैथेटिक जो नर्व्स हैं उनकी क्रिया को घटाना पड़ता है, ठीक है।
एंजाइना पेप, पेक्टोरोसिस रोग में वक्ष प्रदेश में दर्द होता है जो संबंधित है। कॉर्नरी रक्त प्रवाह के आधिक्य से, कॉर्नरी रक्त प्रवाह की कमी से, वक्षस्थल वक्ष प्रदेश में पेशीजनित दर्द से, पसलियों में दर्द। तो देखिए एंजाइना जो पेन होता है वो कॉर्नरी जो एक आ, आर्टरी कह सकते हैं, उसमें रक्त प्रवाह है ना उसकी कमी हो जाती है, इसलिए दर्द होता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक योग के अध्यापन की निर्देशात्मक विधि से संबंधित नहीं है? तो इसमें ऑप्शन आएगा डी, समूह चर्चा। ठीक है, योग के अध्यापन की निर्देशा निर्देशात्मक विधि से संबंधित नहीं है, यानी व्याख्यान में भी आप कहीं ना कहीं निर्देश कर रहे होते हैं, अभ्यास में भी आप निर्देश कर रहे होते हैं और प्रदर्शन में भी आप निर्देश करते हैं, लेकिन समूह चर्चा होती है उसमें कोई निर्देश नहीं होता है, वो आपसे मिलजुल के होती है। प्राणायाम का संबंध किससे है? प्राणायाम का संबंध शरीर से भी और मन से भी है, दोनों से है ना, अकेला शरीर से नहीं, अकेला चित्त से नहीं है। योग कक्षा में छात्रों के एक बड़े समूह के बैठने की सुविधाजनक व्यवस्था में सम्मिलित किया जाना चाहिए। तो देखिए बड़े समूह, पहले छोटे का आया था एक बार, तो बड़े समूह में क्या है, दो पंक्तियों में बिना अंतराल के और शिक्षक हेतु डाइस के साथ सम्मिलित किया जाना चाहिए। जो डाइस होती है ना बैठने की, ठीक है, दो पंक्तियों में बिना अंतराल के, बिना किसी गैप के, और शिक्षक हेतु डाइस के साथ। डाइस का मतलब उसमें बैठने का जो स्थान होता है ना वो, सामने जैसे दो पंक्तियां हैं, ज़्यादा बच्चे हैं तो सामने यहाँ मैं खड़ा हूँ, बैठा हूँ योग कराने के लिए, सामने दो पंक्तियाँ ऐसे हैं, ठीक है, तो बड़ी कक्षा चलानी हो तो। श्रवण उपांग का संबंध है, तो आपको पता होगा ज्ञान योग से रिलेटेड है, है ना। इसमें कूट कैसे दे दिया भाई, दो में हो सकता है, भक्ति योग में भी है ना श्रवण भक्ति, और ज्ञान ज्ञान योग में भी है श्रवण मनन निधि ध्यासन, है ना, आंतरिक अंग है ना ज्ञान योग का, वहां भी है, और भक्ति योग में भी श्रवण भक्ति आती है। दूसरा है योग साधना में निम्नलिखित में से कौन से अवरोध हैं? साहस, प्रयास, उत्साह, प्रजल्प। तो देखिए प्रयास और प्रजल्प हैं, ये सूत्र है सीधा हठप्रदिपिका का, प्रयास प्रजल्प नियमाग्रह, है ना। अगला प्रश्न है जैन दर्शन के ग्रंथ तत्वार्थ सूत्र के अनुसार ध्यान के प्रकार हैं। तो वहां पर देखिए उसमें आर्त ध्यान दिया गया है और रौद्र ध्यान दिया गया है, सूक्ष्म ध्यान नहीं दिया गया है, ठीक है।
अष्टांग योग का वर्णन मिलता है, पतंजलि योग सूत्र में मिलता है। इसमें दो में ढूंढना आपको, ये तो पता है एक तो ऑप्शन है ही है, तो चौथा तो हो नहीं सकता और दूसरा भी नहीं हो सकता, यानी या तो एक है या तीन है। शारदा तालिक में मिलता है, रुद्र मायल तंत्र में या ब्रह्मसूत्र में। तो देखिए इसमें ऑप्शन रहेंगे एक, दो और तीन ठीक है। पतंजलि योग सूत्र में भी है, रुद्र रुद्रयामल तंत्र में भी ठीक है, शारदा तिलक में भी ठीक है। उभय तो न विजानीतो नायम हंति न हन्यते, ये भगवत गीता का है। और यही इसी तरह का जो श्लोक है ये कठोपनिषद में मिलता है, है ना, प्रश्नोपनिषद में नहीं है, मुंडक में नहीं है। हंति न हन्यते ना, आप बताना कौन सा सूत्र है ये गीता का। हठ हठ योग प्रदीपिका के अनुसार किसके अभ्यास से झुर्रियों व बाल पकने के रोग में लाभ मिलता है? तो देखिए किसके अभ्यास से कूट है इसमें, एक तो विपरीत करनी होगा और दूसरा <clears throat> महावेद मुद्रा, ठीक है, महावेद होते हैं ना, हिप्स को पटकते हैं। हठ प्रदीपिका अनुसार पवन प्रकृति प्रकुपित होने पर कौन से रोग होते हैं, यानी वायु के कुपित होने पर। नेत्र रोग, श्वास रोग, कास रोग, अजीर्ण रोग। तो कास रोग भी होते हैं, है ना, कफ रोग और श्वास रोग भी होते हैं। तो मुझे लगता है दो और तीन ऑप्शन इसमें ठीक है। वहां पर पवन शब्द दे दिया है ना, पवन का मतलब ही वायु होता है। घेरण्ड संहिता अनुसार प्रत्याहार के परिणाम हैं। तो देखिए प्रत्याहार से काम आदि शत्रुओं का नाश होता है और मन को वश में करना, ये दो दिए गए हैं ना प्रत्याहार के बारे में। हठ प्रदीपिका के अनुसार ब्रह्म ग्रंथि भेदन से साधक बनता है ओजस्वी, निरोगी, बुद्धिमान, सदाचारी। तो दो इसमें ऑप्शन है, एक तो ओजस्वी बनता है, एक निरोगी बनता है। निम्नलिखित में से कौन से लसिका उत्तक नहीं है, है ना, लिम्फेटिक टिश्यू नहीं है। तो लिम्फेटिक टिश्यू जो है वो एक नंबर नहीं है, एड्रिनल यानी किडनी नहीं, एड्रिनल ग्लैंड जो होती है ना, और दूसरा दो नंबर जो है थायराइड ग्लैंड होती है, आउटू ग्रंथि कहते हैं, वो नहीं होती है। ठीक है, ये दोनों लिम्फेटिक टिश्यू नहीं है, यानी स्प्लीन लिम्फेटिक है और टॉन्सिल। तो ये तो आप भी वैसे भी समझ लेंगे कि जो ग्लैंड की बात है तो ग्लैंड अलग हैं और टिश्यूज अलग हैं। शाकाहारी भोजन में प्रोटीन के प्रमुख स्रोत हैं। शाकाहारी भोजन में प्रोटीन किन से मिलता है? दालों से मिलता है, तो दाल तो है ही है। तो आप इसमें तीन ऑप्शन उठा लीजिए। तीन का वर्णन एक में ए में नहीं है, सी में नहीं है, या तो बी हो सकता है, डी हो सकता है। तो इसके साथ क्या मिलेगा? अनाज मिलेगा, है ना। सब्जियों में प्रोटीन कम होता है, फलों में प्रोटीन नहीं मिलता है। निम्नलिखित में कौन सी यौगिक क्रियाएं अवसाद में निषिद्ध है? यानी जिनको अवसाद का मतलब क्या है? डिप्रेशन। तो डिप्रेशन में क्या नहीं करवाना चाहिए? डिप्रेशन वाले व्यक्ति को आपको निषिद्ध है। एक तो भ्रामरी प्राणायाम नहीं करवाना आपको उसको, और एक शवासन नहीं कराना है, ठीक है। अगला है, घेरण्ड संहिता के अनुसार निम्नलिखित में से कौन से आहार द्रव्य पथ्य हैं? तो देखिए पथ्य यानी जो हितकारी है, जो उपयोगी है, तो घृत भी है, नवनीत भी है, दो तो हमें पता है, दो और तीन जोड़ लीजिए, तो यही दो ऑप्शन है इसमें। किस, किन रो, किन योगा, योग अभ्यासों का थायराइड ग्रंथि पर सीधा प्रभाव पड़ता है? किन योग अभ्यासों का थायराइड ग्रंथि पर सीधा प्रभाव पड़ता है? थायराइड कहाँ है आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो जालंधर बंध का सीधा प्रभाव पड़ता है और सर्वांगासन का सीधा प्रभाव पड़ता है, ठीक है। ये तो कॉमन सेंस से आप हल कर सकते हैं। टाइप टू डायबिटीज है, उसके क्या कारण होते हैं? तनाव है, ध्यान के माध्यम से विश्रांति, व्यायाम की कमी, बीटा कोशिकाओं का कोशिकाओं का सब प्रतिरोधी नाश, बिल्कुल ठीक है। आ, एक इसमें ऑप्शन दिया है तनाव है और दूसरा व्यायाम की कमी है, तो फर्स्ट और सेकंड इसमें रहेंगे। इसका संबंध किससे है? इंसुलिन से है, है ना। इंसुलिन का संबंध किससे है? पेनक्रियाज से है। निम्नलिखित में से कौन सा रस पित्त दोष का शमन करता है? पित्त दोष को खत्म करता है। तो पित्त को खत्म करने का जो कार्य है वो तिक्त करते हैं और कषाय करते हैं। बाकी लवण पित्त को बढ़ाता है, है ना। नमकीन चीज़ें पित्त को बढ़ाती हैं, याद रखना। आप ऐसे भी ले सकते थे कि नमकीन या नमक इसमें या लवण इसमें नहीं हो सकता है। <clears throat> हठप्रदिपिका के अनुसार महामुद्रा किन बीमारियों में लाभकारी है? तो देखो उसमें सीधा सा सूत्र आपको खुद ढूंढना है। तो अजीर्ण और चर्म रोगों में महामुद्रा लाभकारी बताई गई है। इनमें से कौन से अभ्यास मूल्य आधारित शिक्षा के लिए लाभकारी है? तो यम नियम, आसानी है, यम नियम है ना, जिसमें आचार संहिता की बात की गई है, जिसमें मूल्य शिक्षा की बात की गई है, है ना, जिनमें नैतिकता की बात की है। घेरण्ड संहिता अनुसार निम्नलिखित में से कौन से आहार द्रव्य अपथ्य हैं? <clears throat> तो देखिए अपथ्य पूछा है, अहितकारी हैं जो शरीर के लिए घेरण्ड संहिता के अनुसार, तो कुल्थी है, कुलथ है और तिल है। निम्नलिखित में से कौन से आसन पीछे झुकने वाले हैं? ये तो आपको पता होना चाहिए। उत्तान पादासन तो लेट कर होता है, चक्रासन पीछे है, भुजंगासन पीछे है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से आसन संतुलनात्मक हैं?
बैलेंस, वृक्षासन बैलेंस से होता है, कुकुटासन बैलेंस का है, गरुड़ासन बैलेंस का है, अर्ध चंद्रासन भी बैलेंस का है, लेकिन परफेक्ट आपको उत्तर ढूंढना है। तो देखिए वृक्षासन ठीक है, कुकुटासन ठीक है, गरुड़ासन ठीक है, अर्ध चंद्रासन में इतना बैलेंस नहीं होता है, ठीक है ना। अर्ध चंद्रासन ऐसे होता है ना, तो इसमें बैलेंस नहीं है, स्टैंडिंग पोस्चर है। आ, आसनों को निम्नलिखित में से किन वर्गों में वर्गीकृत किया गया? ध्यानात्मक, विश्रांतिकारी, आध्यात्मिक, सामाजिक। तो देखिए ध्यानात्मक और विश्रांतिकारी यानी या तो मेडिटेटिव पोस्चर है या रिलैक्सेशन वाले पोस्चर हैं, जैसे शवासन वगैरह हैं। यही एक कल्चरल होते हैं ना, सांस्कृतिक, तीन तरह के आसन है ना। शैक्षणिक अध्यापन प्रक्रिया के निम्नलिखित अवश्य निम्नलिखित अवयव होते हैं। तो जो शैक्षणिक अध्यापन प्रक्रिया है उसमें अध्यापन होता है और एक अधिगम होता है, है ना। एक अध्यापन होता है, एक टीचिंग होती है, एक लर्निंग होती है, अधिगम। <clears throat> प्रबंधन नहीं है, प्रशासन नहीं है। एक योग कक्षा में योग शिक्षक को अपने निर्देशों को सही ढंग से संप्रेषित करने हेतु निम्नलिखित बिंदु सहायक हो सकते हैं। मैं ठीक से अपनी बात कहनी है कक्षा में, तो क्या बिंदु ठीक है? निर्देश संक्षिप्त, धीमे और स्पष्ट होने चाहिए। अध्यापक को विद्यार्थियों से दूरी बनाकर रखना चाहिए, तो ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता। ये कुछ कुछ जो क्वेश्चन है ना, इनको तो कट, इनको देख लिया करो, ये तो हो नहीं सकता। एक बार मैंने एक निर्देश दिए जाने चाहिए, ये भी नहीं हो सकता, गलत है, ठीक है। आवश्यक होने पर निर्देश दोहराए जाने चाहिए, बात ठीक है, और पहला भी ठीक है। निर्देश हो संक्षिप्त हो और धीमे हो और स्पष्ट होने चाहिए, सबसे अच्छी बात है। तो इसमें मेरे अकॉर्डिंग तो वन भी ठीक है और आवश्यक होने पर निर्देश दोहराए जाने चाहिए, बिल्कुल ठीक है। मेरे अकॉर्डिंग तो एक और चार बिल्कुल ठीक है। अब देख लेते हैं एक और चार, एक और चार ही आएगा इसमें, है ना, सी ऑप्शन आएगा इसमें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्तित्व की विशेषताओं विशेषताओं में शामिल है, है ना, पर्सनैलिटी। देखिए कॉमन सेंस से आप हल कर सकते हैं। व्यवहार का विशिष्ट रूप ठीक है, बिल्कुल सही बात है। चिंतन की विधियाँ, चिंतन का कोई मतलब नहीं है, और हाँ चिंतन की विधियाँ हो सकती है क्योंकि उसका थॉट्स कैसे हैं। कार्य करने की विधियाँ नहीं, कार्य तो कोई डजेंट मैटर। पर्यावरण से संवाद की विधियाँ ये भी नहीं है, ये दो नहीं हो सकते हैं, फर्स्ट और सेकंड है इसमें। तो फर्स्ट और सेकंड किसमें है? एक में है, तो इसमें क्या रहेगा? ए ऑप्शन रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट, लंबर स्पॉन्डिलोसिस में कौन से आसन निषिद्ध है? यानी जो कमर में प्रॉब्लम होती है ना, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइसिस, स्पॉन्डिलाइसिस, तो लंबर जो प्रॉब्लम है वो आपकी स्पाइनल कॉर्ड से है, तो उसमें आगे झुकने वाले तो करनी नहीं है, पादस्थ नहीं करना है, तो एक जिसमें उसको कट कर दो, तो एक किसमें है?
लंबर स्पॉन्डिलाइटिस में कौन सा आसन निषिद्ध है, कौन सा आसन नहीं करने चाहिए? एक तो पादस्थ नहीं करना चाहिए, इसका मतलब एक हमें देखना है, तो एक इसमें भी है, एक इसमें भी है, इन दोनों में से बनेगा, ये हो नहीं सकता, ये नहीं हो सकता, ठीक है। दूसरा भुजंगासन तो किया जा सकता है, अर्धचक्रासन भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें ज़्यादा ठीक नहीं है, लंबर स्पॉन्डिलाइटिस में दर्द होता है ना, कमर का प्रॉब्लम है, ज़्यादा बैक बेंडिंग ठीक नहीं। हाँ, पवन मुक्तासन कर सकते हैं, है ना। नेक्स्ट कूट है, एक भक्ति योगी सभी प्राणियों के प्रति प्रेम भाव रखता है, बिल्कुल ठीक बात है, परफेक्ट। क्यों, कैसे? क्योंकि जो व्यक्ति सभी प्राणियों के साथ प्रेम भावना, मित्रता, करुणा तथा क्षमाशीलता रखता है वह भगवान का प्रिय होता है, बिल्कुल सही है, दोनों ही ठीक है। अगला, पांच यमों को महाव्रत के रूप में माना जाता है, बिल्कुल ठीक है। किसमें कहा है महाव्रत? महर्षि पतंजलि ने कहा है। किसी भी वर्ग, स्थान और जीवन के किसी भी समय पर किसी भी व्यक्ति द्वारा पांचों यमों का अभ्यास किया जा सकता है। क्योंकि महाव्रत क्यों कहा है? क्योंकि इनका अभ्यास आप कहीं भी कर सकते हैं, किसी भी देश में, किसी भी स्थान पर, किसी भी समय, है ना, पालन करने योग्य है, ठीक है। यम है ना, हिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, इन्हें ही महाव्रत कहा है। क्यों? क्योंकि कहीं भी रह के पालन कर सकते हैं, ये नहीं कि आप इंडिया में रहते हैं या आप पहाड़ों पे रहते हैं या आप फॉरेन में रहते हैं, कहीं भी रहे आप इन सब पांचों यमों का पालन कर सकते हैं। ठीक बात है, दोनों सही है। दो विपरीत उद्देश्यों के बीच संघर्ष कुंठा का प्रमुख स्रोत होता है। क्यों? जब दो उद्देश्यों के बीच संघर्ष होता है और एक उद्देश्य की संतुष्टि होती है तो दूसरे उद्देश्य को कुंठा होती है। ये थोड़ा सा टफ है ये, लेकिन सही बता रखा है ना। <clears throat> देखो, एक आध क्वेश्चन डाउटफुल होता है, उसको आप आइडिया से भी कर सकते हैं। <clears throat> कुंभक के अभ्यास से पूर्व नाड़ी शोधन आवश्यक है, सही बात है, हठ योग ग्रंथों में कहा गया है। <clears throat> क्यों आवश्यक है? क्योंकि मलपूरित नाड़ियों में प्राण का प्रवाह नहीं होता, बिल्कुल ठीक बात है, जिससे उन्मनी भाव की प्राप्ति न होने के कारण साधना पूर्ण नहीं होती, बिल्कुल ठीक बात है, एकदम परफेक्ट है। भाई नाड़ियों में पहले से मल भरा हुआ है तो उनमें कैसे प्राण का प्रवाह होगा, ठीक से नहीं होगा। ए और दोनों सही है और इसकी व्याख्या भी ठीक है। योग अभ्यासी के लिए मिताहार का सुझाव दिया जाता है, बिल्कुल सही बात है, कहा जाता है मिताहार यानी बैलेंस डाइट लेनी चाहिए। मिताहार का अर्थ होता है एक तिहाई उदर को खाली रखना, जो योग साधना में सहायक होता है, बिल्कुल ठीक है। देखिए मिताहार का वैसे अर्थ एग्जैक्ट ये नहीं है, ए ठीक है लेकिन आर इसमें गलत है। मिताहार का अर्थ होता है बैलेंस डाइट, संतुलित आहार। तो एक तिहाई उदर को खाली रखना ये कहीं नहीं कहा गया है, जो योग साधना में सहायक होता है। ये तो एक छोटा सा पॉइंट बता दिया आहार के बारे में, लेकिन मिताहार के बारे में ये नहीं है, ठीक है। इसमें हित भुक, मित भुक, रित भुक आ सकता है। धारणा के अभ्यास से पूर्व प्राणायाम आवश्यक है, धारणा के अभ्यास से पूर्व प्राणायाम आवश्यक है। हाँ, धारणा के अभ्यास से पूर्व बिल्कुल करते हैं प्राणायाम। प्राणायाम के अभ्यास से सत्व के प्रकाश का आवरण क्षय हो जाता है तथा मन धारणा के योग्य हो जाता है, बिल्कुल ठीक बात है, एकदम परफेक्ट है।
है ना, सूत्र है ना, धारणा सूचा योग्यता मनस है, किससे होता है? प्राणायाम से होता है। तकनीक एवं उद्देश्य के आधार पर प्राणायाम के अभ्यास अन्य श्वसन अभ्यास से सर्वथा भिन्न होते हैं। बिल्कुल सही बात है। योगाभ्यास की प्रकृति भिन्न प्रकार की होती है और इसकी विभिन्न प्रकार की क्रियाविधियों द्वारा विशेष प्रकार के योगाभ्यासों के परिणाम प्राप्त किए जा सकते हैं। बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन ये व्याख्या इस पर ठीक नहीं बैठती ना। सेवेंटी फोर, योग के अभ्यास विशेष का प्रदर्शन स्वयं शिक्षक द्वारा किया जाना वांछनीय होता है। यानी जो डेमोन्स्ट्रेशन आप कोई आसन बता रहे हैं तो उसका डेमोन्स्ट्रेशन आप दिखा सकते हैं, कंपलसरी ऐसा कहा जाता है। <clears throat> क्यों? स्वयं के प्रदर्शन द्वारा शिक्षक विद्यार्थी से उत्तम ढंग से संवाद कर सकता है। बिल्कुल ठीक बात है। सिद्ध सिद्धांत पद्धति के अनुसार निम्नलिखित चक्रों को आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए, है ना। नौ चक्रों की बात की है ना यहाँ पर, तो इनका सीक्वेंस बताना आपको। तो कंठ चक्कर है सबसे पहले, है ना, कंठ चक्कर, फिर उसके बाद तालु चक्कर दिया है, फिर उसके बाद भ्रू चक्कर है, यहाँ से एक भ्रू चक्कर है, फिर उसके बाद निर्वाण चक्कर है और फिर आकाश चक्कर है। ठीक है, इसमें बीच बीच के चक्कर ले लिए उन्होंने। लघु शंख प्रक्षालन की तकनीक निम्नलिखित आसनों को उचित क्रम में व्यवस्थित कीजिए। सबसे पहले कौन सा आसन करते हैं? ताड़ासन, फिर तिर्यक ताड़ासन, ठीक है ना, दो आसन तो खड़े होकर फिर कटी चक्रासन, ऐसे सीक्वेंस बना लीजिए। ताड़ासन, तिर्यक ताड़ासन, फिर कटी चक्रासन, फिर तिर्यक भुजंगासन और फिर उद्राकृष्णासन। तो लास्ट वाला याद है तो वो ले लीजिए पहले आप, ठीक है, पहला याद है तो वो भी ठीक है आपको। सबसे पहले ताड़ासन आएगा। निम्नलिखित क्रियाओं को ऊर्जा व कैलोरी प्रति घंटा के बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित कीजिए। दौड़ना, चलना, सीढ़ियाँ चढ़ना, तैरना। यानी कैलोरी किस में ज़्यादा खर्च होती है? चलने में, दौड़ने में, तैरने में, सीढ़ियाँ चढ़ना। देखा, कंफ्यूज कर दिया ना इसमें। तो देखिए इसका उत्तर है चलने में सबसे ज़्यादा होती है, फिर तैरने में होती है, फिर दौड़ने में होती है, फिर सीढ़ियाँ चढ़ने में होती है। सूची एक और दो को मिलान करना है। अविद्या, सत्यान, अपरिग्रह, दौर्मनस्य, करुणा। तो <clears throat> दुख दौर्मनस्य क्या है? विक्षेप सहबू है, है ना। सत्यान क्या है? अंतराय है। अपरिग्रह क्या है? यम है, है ना। ऐसे मिला लीजिए आप। अविद्या क्या है? कलेश है। सत्यान क्या है? अंतराय है। अपरिग्रह क्या है? यम है। दौर्मनस्य क्या है? सहभू है। करुणा क्या है? भावना है। नाग, देवदत्त, धनंजय, कृक, ये सब। तो क्रुम कहाँ होता है? पलकों में होता है। तो मुझे मान लीजिए क्रुम का पता है, क्रुम का संबंध मतलब ई जो है उसका संबंध क्या है? दो से है। तो आप देख लीजिए ई का संबंध दो से। आ, यानी पाँच। ऐसे मिला लीजिए, देखो नाग होता है वो डकार होती है, जब डकार आपको आती है। देवदत्त वो होता है जो यामिंग यानी जम्भाई आपको आती है। क्रिकिल जो होता है वो कफ से रिलेटेड होता है ना, कफ, ठीक है। और कुरुम जो होता है वो पलकों में होता है, है ना। धनंजय जो होता है वो आफ्टर डेथ निकलता है, तो आफ्टर डेथ की तो कहीं बात ही नहीं है, तो सी को हटा दीजिए, सी इसमें ऑप्शन नहीं आएगा। अगला है घेरण्ड संहिता के अनुसार सम्मिलित करना आपको। षटकर्म, प्राणायाम, आसन और मुद्रा। प्राणायाम किसके लिए? लघुता के लिए, लाघव के लिए। षटकर्म किस लिए है? षटकर्म शोधन के लिए है। ऐसे मिलान कर लीजिए, आसान है। आसन दृढ़ता के लिए, मुद्रा स्थिरता के लिए। ऐसे कुरम नाड़ी, नाभि चक्कर, कंठकूप, मुर्दा ज्योति, चंद्र, ये योग सूत्र से लिया गया है। तो एक भी अगर आपको पता है तो आप कर लेंगे। इसमें देखिए कुरम नाड़ी स्थैर्यम से रिलेटेड है, धैर्य या स्थैर्य की प्राप्ति होती है। नाभि चक्कर से काया ज्ञानम है ना, काया ज्ञानम हो जाता है, पूरे शरीर के बारे में ज्ञान हो जाता है क्योंकि नाभि चक्र है। कंठकूप में करेंगे तो भूख प्यास से निवृत्ति हो जाएगी। मुर्दा ज्योति में सिद्धों के दर्शन होते हैं। चंद्र में तारों की स्थिति का ज्ञान होता है, है ना। Neuron, cornea, nephron, alveolus, alveolus का संबंध फेफड़ों से है, एल्वियोलाई होता है ना सबसे लास्ट में लंग्स में। नेफ्रॉन किससे रिलेटेड है? गुर्दे से रिलेटेड है, है ना, स्ट्रक्चरल फंक्शनल यूनिट है। न्यूरॉन किससे है? मस्तिष्क से है। कॉर्निया किससे? आंखों से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अन्नमय कोश, प्राणमय, मनोमय, आनंदमय। तो सीधी बात है भाई, आनंदमय कोश तो आनंद से रिलेटेड रहेगा, तो डी का चार कर लो, डी का चार एक में ही है, इसी से सोल्व हो जाता है, है ना। और अगर फिर भी समझ में नहीं आता तो अन्नमय कोश का है, स्थूल शरीर से है, यानी ए का चार देख लीजिए, ए का चार भी एक में ही है, तो इसमें क्या रहेगा ऑप्शन आपका? ए का चार हो जिसमें, क्योंकि अन्नमय कोश का संबंध किससे? स्थूल शरीर से है। प्राणमय कोश का किससे? ऊर्जा से है। मनोमय का मन से है। आनंदमय का आनंद से है। अगला है सात्विक, राजसिक और तामसिक त्रिदोष शारीरिक, तीन सात छः एक। तो देखिए सात्विक सात होते हैं, राजसिक छः होते हैं, तामसिक तीन होते हैं, त्रिदोषिक शारीरिक एक होता है।
सात्विक जो प्रवृत्ति के लोग होते हैं ना, वो सात प्रकार के होते हैं। राजसिक प्रवृत्ति के जो लोग होते हैं वो छह प्रकार के होते हैं। तामसिक प्रवृत्ति के लोग होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, और जिसमें तीनों दोष होते हैं शारीरिक, वो एक प्रकार होता है। धोती, नेति, बस्ती, चक्री, नौली, तो किसका किससे संबंध है हठ रत्नावली के अनुसार? तो श्वास और कफ रोगों में धोती अच्छी है, बस्ती, गुल्म और पलिया रोगों में अच्छी है, दृष्टि दोषों में नेति अच्छी होती है, है ना, मंदाग्नि में आपकी नौली अच्छी होती है, ऐसे जोड़ लीजिए आप। चक्रीक्रम अर्श रोगों में जो बवासीर आदि होते हैं ना, चक्रीक्रम गुदा मार्ग में उंगली डाल के घुमाते हैं ना, तेल लगाकर उंगली को घुमाना चक्रीक्रम कहलाता है। और नौली मंदाग्नि में, यानी आपको भूख कम लगती हो, अपच की समस्या हो, उसमें नौली अच्छा काम करती है। देखिए महाभूत है पंच, उसका संबंध किससे है, तो आपको पता होना चाहिए, तो कॉमन पर्सन है ना। अग्नि का संबंध रूप से होता है, पृथ्वी का संबंध किससे होता है, गंध से होता है, जल का संबंध किससे होता है, रस से होता है, वायु का संबंध किससे होता है, स्पर्श से होता है, ठीक है। अगला संतोष, तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधान। तो ये देखो संतोष अनुतत्म सुख लाभ होता है, संतोषी सदा सुखी, पता है ना, संतोषी सदा सुखी। और स्वाध्याय से इष्ट देवता के ला, इष्ट देवता की प्राप्ति होती है। ईश्वर प्रणिधान करेंगे तो समाधियों की सिद्धि होती है। तप से कायेंद्रिय सिद्धि होती है। ये भी आपको पढ़, पढ़ लेना है ना, जो यम और नियम है उनके भी लाभ दे रखे, दे रखे हैं कि ऐसा करने से क्या होगा। अगला है व्यक्तित्व के प्रकार हैं, है ना। तो इसमें देखिए अलग-अलग, अ, दे रखे हैं, ये आपको पता होना चाहिए। एसेंडेंट जो है वो आलपोर्ट ने बताया है, एथलेटिक जो बॉडी वो क्रेचमर ने बताई है, इंद्रवट जो है कार्ल जुंग ने बताया है, एक्टोमॉर्फिक जो है वो सेल्डन ने बताया है। अब आपको एक गद्यांश पढ़ना ही है तो आसान ही है। महर्षि पतंजलि के योग सूत्र में चार पादों अध्यायों का समाधि पाद, साधन पाद, विभूति पाद और कैवल्य पाद को सम्मिलित किया गया है। तो ये तो पढ़ लेंगे आप, देखो सिंपल सा क्वेश्चन बनेगा इनमें। <clears throat> चित्त का घटक नहीं है, मन बुद्धि और अहंकार ये चित्त में आते हैं, तो घृति नहीं है। संयम से क्या सम्मिलित नहीं है, क्या होता है संयम में, धारणा ध्यान और समाधि है, तो कैवल्य संबंधित नहीं है। <clears throat> ये तो बिना पढ़े भी कर सकते हैं आप। पातंजलि सूत्र का तीसरा पाद है, आप खुद बताइए। महर्षि पतंजलि कितने प्रकार के प्राणायाम का वर्णन करते हैं? चार प्रकार के प्राणायाम का वर्णन करते हैं। पंचक्लेश का किस पाद से वर्णन मिलता है? पंचक्लेश का साधन पाद में वर्णन है। निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धि की प्राप्ति का तरीका नहीं है? जन्म, औषधि, मंत्र, तप, समाधि, सिद्धि, तो जप से नहीं है, तप से है, जप से नहीं है, ठीक है। अगला फिर गद्यांश पढ़ना है। आधुनिकीकरण, आधुनिकीकरण के इस युग में अत्यधिक गति और आवश्यकता मूलक परिस्थितियों के कारण असंतुलन एवं तनाव उत्पन्न होता है, जिसके परिणाम स्वरूप विभिन्न प्रकार की बीमारियां उत्पन्न होती हैं। तो ये तनाव के ऊपर है पूरा, ठीक है।
किस कोष में अविद्या का क्रमशः ह्रास होता है? तो आपने अगर वो पढ़ लिया पहला तो आप उत्तर दे सकते हैं। तो अविद्या का क्रमशः ह्रास होता है, खत्म होती है। तो सीधी बात है भाई, अविद्या का संबंध है वो आनंद में कोष में जाकर होता है। तो इसका ऑप्शन क्या रहेगा? आनंद में कोष नहीं है भाई, इसका विज्ञान में कोष है, क्योंकि यह पहरा पढ़ेंगे ना तो उसमें मिल जाएगा आपको। हम्म, देखो ये विज्ञान में दे रखा है ना इसमें, ये देखिए आप पहरे में स्पष्ट लिखा गया है, यहाँ पर देखिए, है ना, विज्ञान में कोष में जाकर। अगला क्वेश्चन है, भावात्मक स्तर पर असंतुलन किस रूप में प्रकट होते हैं? आ, तो इसमें पैराग्राफ में दिया गया है, आवेश में, प्रसन्नता में, द्वंद्व में या आनंद में। तो भावात्मक स्तर पर असंतुलन किस रूप में प्रकट होता है? आ, इसमें पहरे में दिया गया अति पसंद और नापसंद से संबंध भावात्मक असंतुलन प्राणायाम प्राण में कोष में स्थित प्राण में असंतुलन कारण आवेश होता है। ठीक है, इसकी वजह से आवेश, आवेश के रूप में। पूर्ण रूपेण तनावमुक्त अवस्था किस कोष के स्तर पर प्रकट होती है? आनंद में कोष के स्तर पर। देखो ये लिखा हुआ ना यहाँ पर पैरे में, तो अभी देखते हैं। देखिए, देखो ये स्पष्ट लिखा गया है, आस होता है और आनंद कोष में जाकर यह आनंद के रूप में परिवर्तित हो जाता है। स्थिति पूर्ण रूप से तनाव युक्त की स्थिति, तनाव मुक्त की स्थिति होती है किसमें? आनंद में कोष में। तो ऐसे आप कर लेंगे, बहुत ही आसान है ये। देखिए अगला है, आ, आधुनिक चिकित्सा विज्ञान के अनुसार तनाव किससे असंतुलन से होता है? ये थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा दिया गया है। तनाव तंत्रिका, तंत्रिकीय अंतस्रावी तंत्र से असंतुलन से होता है। ठीक है, तंत्रिकीय अंतस्रावी एंडोक्राइन की वजह से ना। आनंद की अवस्था प्राप्त की जा सकती है। आनंद की अवस्था अभ्यास से, योग से, मालिश से, नृत्य से। तो मालिश नहीं हो सकती, नृत्य नहीं हो सकता, अभ्यास नहीं हो सकता, किससे? योग से। पांच मुख्य आवरणों में मुख्य रूप से मनुष्य की समग्रता की अवधारणा किस उपनिषद में उल्लिखित है? देखो ये थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा दिया है, एक आध क्वेश्चन तो आउट लेगा ना। तो तैत्तिरीय उपनिषद में मिलती है पंचकोश की अवधारणा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर भी आपके मन में कोई डाउट हो, कोई प्रश्न हो, तो आप निसंदेह निसंकोच आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।